हेलो दोस्तों, हमारे YouTube channel T S tailor point में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और दोस्तों, आज की इस video में हम पैंट की सीट को किस प्रकार जोड़ते हैं और कौन-कौन सी बातों का ध्यान रखना पड़ता है दोस्तों, आज की इस video में बताने वाले हैं। तो दोस्तों, अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर ले। चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं video. सबसे पहले दोस्तों हम यहाँ पर कमर का निशान लगाएंगे। जितना हमारा कमर है उसका हाफ करेंगे। ये देखिए दोस्तों, यहाँ से करना है और इस तरह से निशान लगाना है दोस्तों। कमर का हाफ करके यहाँ पर निशान लगाना है। इसके बाद दोस्तों हम जो निशान लगाए हैं उसको फोल्ड कर लेना है। ये इस तरह से फोल्ड कर लेंगे। इसके बाद दोस्तों हम यहाँ पर इस तरह से निशान यहाँ पर लगाएंगे और यहाँ पर हम सीट का यहाँ पर शेप देंगे। ये इस तरह से शेप देंगे। देखिए दोस्तों, यहाँ पर नीचे तक लाना है। एक बार और यहाँ पर निशान को अच्छे से लगा लेते हैं दोस्तों, ताकि मिटे ना। इसके बाद दोस्तों हम जो हुक वाला साइड है दोस्तों, ये देखिए हुक वाला साइड है, यहाँ पर भी हम कमर का निशान लगा लेंगे। जितना हमारा कमर है उसका हाफ करेंगे, यहाँ से निशान लगाना है दोस्तों, ये इस तरह से। इसके बाद दोस्तों हम यहाँ पर फ्रंट पार्ट और बैक पार्ट को ये इस तरह से ज्वाइन करेंगे, दोनों को जोड़ेंगे दोस्तों। उल्टा, ये देखिए उल्टा करके फोल्ड ज्वाइन करना है इसको। और यहाँ पर ही विशेष ध्यान देना है दोस्तों। ये देखिए इस, ये हमारा बैक पार्ट, ये फ्रंट पार्ट। और यहाँ पर देखिए दोस्तों, हमने यहाँ पर जब फ्लाई को ज्वाइन किया था तो यहाँ पर स्टिचिंग के लिए, हम सिलाई के लिए यहाँ पर जगह छोड़े थे, तो हम यहाँ पर रखेंगे। और यहीं पर हमको विशेष ध्यान देना है दोस्तों, हमारा जो दोनों पार्ट है वो एक दूसरे से बराबर रहना चाहिए, कहीं पर भी नम नहीं पड़ना चाहिए, नहीं तो हमारा दोस्तों जो क्रीज है वो सही नहीं आएगा और मोहरी है जो ऐंठेगा दोस्तों। तो यहाँ पर हमको विशेष ध्यान देना पड़ता है दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, ये हमारा फ्रंट पार्ट है, ये देखिए अच्छे से आ गए हमारा, कहीं पर भी नम नहीं है। चलिए दोस्तों अब इसकी सिलाई करते हैं।
ये देखिए दोस्तों, हमने सिलाई लगा लिया है। और यहाँ पर दोस्तों हम घुटने तक यहाँ पर एक सिलाई और लगाएंगे ताकि जो हमारा टाँका है वो अच्छे से मजबूत हो सके। यहाँ पर हम दोस्तों हमने यहाँ पर सिलाई लगा लिया है घुटने तक। ये देखिए दोस्तों इस तरह से। और दोनों सिलाई को अलग-अलग नहीं लगाना है दोस्तों, जहाँ हम जांघ के पास डबल सिलाई किए हैं। सेम प्रोसेस दोस्तों यहाँ पर हुक वाले साइड में भी करना है। ये देखिए दोस्तों, हम बैक पार्ट फ्रंट पार्ट दोनों को इस तरह से उल्टा करके फोल्ड करना है। और यहाँ पर भी ध्यान रखेंगे दोस्तों कि कहीं पर भी नम नहीं आना चाहिए, नहीं तो हमारा क्रीज और जो मोहरी है वो ऐंठेगा दोस्तों और हमारा जो क्रीज है वो सही नहीं आएगा, सीधा नहीं आएगा दोस्तों। तो चलिए दोस्तों यहाँ भी सिलाई कर लेते हैं। इसके बाद दोस्तों हम यहाँ पर भी घुटने तक डबल सिलाई करेंगे। ये देखिए दोस्तों इस तरह से डबल सिलाई लगाना है घुटने तक। इसके बाद दोस्तों हम यहाँ पर राइट साइड में, ये देखिए दोस्तों ये हमारा राइट साइड है, ये चैन तरफ हमारा राइट साइड होता है दोस्तों पैंट का, ये हमारा राइट साइड है। तो इसको दोस्तों उल्टा जो है इसको हम सीधा करेंगे सबसे पहले। ये देखिए दोस्तों हमने सीधा कर लिया है। और जो लेफ्ट साइड जो हमारा उल्टा है अभी तक, ये देखिए दोस्तों ये हमारा लेफ्ट साइड है और उल्टा है, ये हुक वाला साइड है दोस्तों। तो इसमें हम लेफ्ट साइड में राइट साइड को जो सीधे किए हैं उसको अंदर की तरफ इसको डालेंगे दोस्तों, ये इस तरह से।
ये अंदर डालने के बाद दोस्तों इस तरह से आएगा। इससे दोस्तों हमारा जब सिलाई करेंगे तो अच्छे से हमारा सिलाई भी हो सकेगा। और ये देखिए दोस्तों हमारा कमर का निशान लगाए हैं दोनों तरफ, दोनों पार्ट में। देखिए दोस्तों ये, ये हमारा कमर का निशान है। दोनों को इस तरह से बराबर से मिलाना है दोस्तों, ये इस तरह से बराबर मिलाना है, छोटा बड़ा नहीं होना चाहिए दोस्तों। यहाँ पर जो बेल्ट है और यहाँ पर जो हम हिप का शेप दिए हैं सीट का, उसको यहीं पर हमको सिलाई लगाना है। ये देखिए इस तरह से जहाँ पर हम शेप दिए हैं बराबर से रखना है दोस्तों, ये इस तरह से, और अच्छे से पकड़ना है दोस्तों, नहीं तो जब यहाँ पर हम सिलाई करेंगे तो ये हमारा ऊपर नीचे हो सकता है। तो अच्छे से इसको पकड़ना है पहले बेल्ट को, और यहाँ पर सिलाई लगा लेंगे। ये देखिए दोस्तों हमने यहाँ पर सिंगल सिलाई लगा लिया है, ये इस तरह से ये हमारा सिंगल सिलाई हो गया दोस्तों। अब इसमें हम देखिए दोस्तों यहाँ पर डबल सिलाई लगाएंगे और उसी में लगाएंगे दोस्तों, अलग नहीं लगाना है, नहीं तो जब हम यहाँ पर इसको फोल्ड करके प्रेस करेंगे तो सही से नहीं होगा। तो हम जहाँ पर सिलाई लगाए हैं उसके ऊपर ही हमको दो सिलाई और लगाना है। ये देखिए दोस्तों हमने सिलाई लगा लिया है। अब यहाँ पर इस तरह से कट लगाते जाएंगे दोस्तों, ऊपर से नीचे तक कट लगाते जाना है। ये इस तरह से कट लगाएंगे। ये देखिए दोस्तों इस तरह से कट लगाए हैं। इससे दोस्तों हमारा जो यहाँ पर नम पड़ने का चांस रहता है काफ़ी हद तक कम हो जाता है। ये देखिए दोस्तों ये हमारा कहीं पर भी नम नहीं पड़ रहा है। इसके बाद दोस्तों हम यहाँ पर इस तरह से फोल्ड करेंगे, ये इस तरह से दोनों को चिरवा करके ये फोल्ड करके यहाँ पर सिलाई लगाएंगे इस तरह से। चलिए दोस्तों सिलाई लगाते हैं।
सेम प्रोसेस दोस्तों इस तरफ भी करना है। ये देखिए दोस्तों, ये इस तरह से ये वाला पार्ट में भी इस तरह से फोल्ड करेंगे। ये देखिए दोस्तों इस तरह से, और यहाँ पर एक सिलाई लगा लेना है। इसके बाद दोस्तों इसको सीधा कर लेना है। ये इस तरह से सीधा कर लेंगे दोस्तों। ये हमारा सीट ज्वाइंट हो गया है दोस्तों। ये देखिए, ये हमारा सीट ज्वाइंट हो गया अच्छे से। अब जब हम इसको प्रेस करेंगे दोस्तों, इसको फिनिशिंग करेंगे पेंट को, तो इस तरह से चीरवा करके इसको प्रेस लगाएंगे दोस्तों। ये देखिए इस तरह से चीरवा करेंगे इसको और प्रेस लगाएंगे तो यहाँ पर हमारा जो पीछे की तरफ है वो अच्छे से आएगा दोस्तों, फ्रेश आएगा। और यहाँ पर भी ध्यान रखने वाली बात है दोस्तों, यहाँ पर जो दोनों टांगों का ये जो सिलाई है ये बराबर आना चाहिए। ज़्यादा से ज़्यादा एक दो सूत से, एक सूत से ज़्यादा नहीं होना चाहिए डिफरेंस दोनों का। तो इस तरह से दोस्तों आप भी पेंट की सीट का आसानी से जुड़ाई कर सकते हैं दोस्तों।